हाई एवर्वान वेलकुम बैक टो मैं चैनल फ्रेंड्स गर्मियों का मौसम और थंडी थंडी कॉल लिंग हो और अगर आइस्क्रीम हो तो मज़ा ही आजाता है और अगर आइस्क्रीम हो तो मज़ा दुगना हो जाता है तो मैंने सोचा क्यों ना आज आज आपके साथ एक सब्सक्रीम वाल हमने ऌहेसिटर रहें के अरदूपल खुआ अरएँपल अगरा थैयार हो जाएंगी तो यहांने एक बॉटल ले ली आपम तो करेंगे तो सबसे पहले में नाइफ को गास पर गरम कर लूँगीक तो यह लिजिए हमने नाइफ लिया और उनक गरम कर लिए कि अचले के जो नहीं बाइब करें दो भी एक हम आपको कि समूध हो जाया तो सीजर के हैं लिए अचले इसे कट कर लेंगे और इसे बिल्कुल ढूर बिल्कुल स्मूध कर लेंगे तो यह देखिए हमारा मोल्ड उतोबन कर बिल्कुल गेडी हो चुका है वो कहते है ना फ्रेंट्स हल्दी लगे ना पिटकरी रंग चोखा का चोखा तो बस यही काहवत को आदम ने सच कर दिखाया है तो यहां मैंने बॉटल ले लिए दूसरी एपिफेस की और इसको खोल द अगा तो थोड़ा सा ही इसे हमने खाली रहने दिया बागी इसमें कोल रिंग डाल देंगे हम तो आप यहां पर हमने यह फॉइल ली है इसको फॉल्ड कर देंगे ताकि यह ठिक हो जाए और फॉल्ड करने के बाद में इसके उपर लगा देंगे जो हमने मोल्ड रेडी किया था वह हमने ले लिया है अब उसके उपर हम इसको लगा देंगे और इस तरीके से यह रबर बैंड हमने ले लिया है इसको भी लगा देंगे ताकि निकले नहीं फॉइल तो यह देखिए अब नाइफ की हेलफ से छोटा सा इसमे डाल लगाएंगे और आईस क्रीप लेंगे और इसको डाल देंगे इसके अंदर तो यह तो हमने डाल दिया न दर तो आइस क्रीम हमारी जमने के लिए रेडी हो चुकी है और अगर आप इस तरही के से मोल्ड नहीं बनाना चाहते हैं आपके पास घर में छोटी छोटी ग्लास तो होते ही हैं फ्रेंड सबके पास तो इस तरह से इस ग्लास के अंदर भी आप आइस क्रीम को बना सकते हैं तो मैंने चोटा सा ग्लास लिया है यहां पर और यह जो कोल्डरिंग थे हमारी इसके अंदर पोर कर देंगे हम ग्लास में और फिर इसी तरह से इसके ऊपर भी हम लगा देंगे अच्छा से रैप कर देंगे फॉइल से इसको और फिर इस्टिक लगा देंगे अब इसमें स्टिक लगा देंगे हम तो लीजिए दोनों मॉल्ड हमारे रेडी हो चुके हैं अब इसको रब देंगे हम फ्रीजर में ओवर राइट सेट होने के लिए और फिर उसके बाद आपको दिखाएंगे कि हमारे आइसक्रीम कैसे बनकर तयार हुई है तो लीजिए आइसक्रीम तो हमारे बिल्कुल रेडी हो चुकी है अब इनकाल के बताएंगे आपको किये कैसी बनी है तो यहां पर हम एक बॉल ले लेंगे उसके थोड़ा सा मेने वाटर डाल दिया है अब इन ग्लास को हम इसमें रख देंगे और कुछ देर के लिए रखना है कुछ सेक अब बॉल जब लेंगे और देखने में तो इतनी ज्यादा यमी लग रही है खाने में भी बहुत ही ज्यादा ड्लीशियो से एक बार तो जरू ट्राइ कीजिएगा और अब इसी तरह से जो मोल्ड ने बाटल से बनाया था उसमें से भी साइस्क्रीम को निकाल लेंगे तो इसमें से भी निकल जाती है यह देखे हमने कितने असानी साइस्क्रीम निकाल भी लिये हैं और कितनी ज्यादा यमी लग रही है और हमने कुछ किया भी नहीं है इसमें कुछ भी शूगर एड नहीं किये ना फूड कलर ना ही कोई ऐसेंस आई होब फ्रेंड्स आपको मेरी जरूर पसंद आएगी तो कमेंट से मुझे जरूर बताएगा कि आपको यह रेसिपी कैसी लगी आइस क्रीम की I hope friends आपको जरूर पसंद आएगी और मिलते हैं अपने नेक्स फीडियो में थैंक्स फॉर वोचिंग बाई